हेलो एवरीवन, तो ये जो लिस्ट है ये उन बच्चों के लिए है जिनका कि एग्ज़ाम आपका 23 से लेकर 28 अक्टूबर के बीच में होने वाला है। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं इन बच्चों का जिनका एग्ज़ाम 23 से 18 के बीच में होगा उनका लिस्ट जो जारी हो गया है। और आप लोग एक बार इसको download करके अपना इसमें नेम जो वो सर्च कर लीजिएगा। यदि आपका इस लिस्ट में नेम आता है तो आपका एग्ज़ाम जो है वो 23 से 28 के बीच में हो सकता है। यहाँ पे डेट आप जो है एक बार चेक कर लीजिएगा। तो इस लिस्ट में आप देख सकते हैं एक तरफ आपका पहला जो स्टार्टिंग है उसमें स्टेट दिखा दिखा गया है, ठीक है, लिखा गया है। उसके बाद दूसरा जो आपका डिस्ट्रिक्ट है, तीसरा आपका आईटीआई कोड है, उसका ट्रेनी रोल नंबर है, उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग ट्रेड कोड है आपका, ट्रेड नेम है और एग्ज़ाम डेट यहाँ पे लिखा हुआ है तेईस, जैसा कि आप देख सकते हैं तेईस से स्टार्टिंग है, एग्ज़ाम टाइमिंग है और एग्ज़ाम सेंटर है, ठीक है। तो तेईस को होगा एग्ज़ाम। उसके बाद यदि हम लोग नेक्स्ट डेट देखें तो चलिए आगे मैं इसको आगे करता हूँ और देखता हूँ कि इसमें नेक्स्ट जो डेट है वो कब है। तेईस के बाद देखिए छब्बीस लिखा हुआ आपका है ना, तो छब्बीस को भी फिर एग्ज़ाम है और फिर हो सकता है सत्ताईस को हो, अट्ठाईस को हो, सत्ताईस को भी है, ठीक है, चौबीस को भी है। तो आप लोग इसको एक बार download करके देख लीजिएगा। यदि इसमें आपका अभी तक एग्ज़ाम नहीं हुआ है तो ज़रूर इसमें आप लोग सर्च कीजिएगा अपना नाम, हो सकता है कि इस फेज़ में आपका एग्ज़ाम हो जाए। यदि इसमें भी नहीं होता है तो वेट कीजिएगा, आगे जो भी फेज़ आएंगे उसमें हो सकता है आपका एग्ज़ाम हो, ठीक है। तो बहुत सारे बच्चे बोल रहे थे कि सर लिस्ट है आपके पास तो लिस्ट प्रोवाइड कर दीजिए। तो इस लिस्ट का जो लिंक है वो मैं इसका टेलीग्राम ग्रुप पे शेयर कर दूंगा और साथ ही साथ इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप लोग इसको download करके देख सकते हैं, ठीक है। तो बस इस वीडियो में इतना ही। और यदि आप बीस बाईस session के स्टूडेंट हैं तो आप क्या कीजिएगा, जो आपका वेरिफिकेशन, डाटा वेरिफिकेशन अभी चल रहा है, यदि आपने नहीं किया है तो डाटा वेरिफिकेशन ज़रूर एक बार कर लीजिएगा, ताकि आपका उसमें कोई भी डाटा में जो है कोई भी त्रुटि ना रह सके। यदि आपको उसमें कोई अभी यदि आप नहीं सुधार कीजिएगा तो फिर आगे चल के आपको बहुत परेशानी का सामना करना पड़ेगा। उसको सुधार कराने के लिए आपको बहुत ज़्यादा जो है प्रॉब्लम फेस करना पड़ सकता है। इसलिए आप लोग डाटा जो है करेक्शन अभी कर लीजिएगा यदि उसमें कोई मिस्टेक पाया जाता है तो। तो चलिए बस इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।